सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही common thought process of a student, that's being a average student. अब बहुत लोग मुझे पता है कि सोचते हैं कि भाई मैं तो एक एवरेज बच्चा हूँ, मैं एक एवरेज स्टूडेंट हूँ, ठीक है। सो नॉर्मली यार इस एवरेज स्टूडेंट का मतलब क्या है? मतलब एक बच्चा है, ठीक है, तो क्लास वन टू से स्टार्ट किया, वन से फाइव तक नॉर्मल रेंज में उसका मार्क्स था, कभी कभी बहुत डाउन चला जाता था नंबर जब वो पढ़ाई नहीं करता था, जब थोड़ा अच्छे से पढ़ाई किया नंबर थोड़े और बढ़ गए। तो इस टाइप ऑफ था स्टूडेंट। सिक्स सेवन एट नाइन में भी थोड़ा मीडियोक्रेसी था, सिक्सटी सेवेंटी परसेंटेज ऐसा आता था। कभी कभी <laughs> जो मैंने बताया पढ़ाई छोड़ दिया तो फिफ्टी फिफ्टीन के नीचे चला गया मार्क्स, और कभी कभी यार बहुत पढ़ लिया तो एट्टी एटी फाइव टच कर लिया, ठीक है। So that's basically average student, ये हो गया। और में से स्कूल में कुछ students class nine ten eleven twelve, ये जो चार साल का फेज़ है, इसमें अच्छा परफॉर्म करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। वो मतलब कॉन्सेप्ट्स को बहुत जल्दी समझ लेते हैं, बहुत जल्दी कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई कर पाते हैं, सम्स जल्दी जल्दी कर लेते हैं, तो एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी टाइप बन जाते हैं, ठीक है, क्लास नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व में। तो एवरेज बच्चे से वो स्लाइटली टुवर्ड्स टॉपर शिफ्ट हो गया। तो ये मैं बात कर रहा हूँ in the language of students, ठीक है, मतलब जो तुम लोग समझते हो कि टॉपर बन गया <laughs> फिर तुम्हारा एवरेज बच्चा बन गया, तो इस टाइप ऑफ एक चलता है phase class nine ten eleven twelve में, जैसे कि मैंने देखा है, मेरे भी स्कूल में ऐसा ही हुआ था और कई लोग इससे रिलेट कर पाएंगे। और यहाँ पे दूसरी तरफ एक टॉपर वो होता है, मतलब एकदम शुरुआत से क्लास के जी वन से स्टार्ट करके उसके अच्छे मार्क्स आते थे, अच्छे से सब कुछ समझ जाता था, ही वॉज अ ब्रिलियंट, दूसरे बच्चों से बहुत जल्दी काम करता था, अच्छा काम करता था, छोटे से लेके एकदम क्लास सेवन एट नाइन टेन वो एकदम मतलब टॉप पे रहता था, टॉप फाइव टॉप टेन में हर साल क्लास में रैंक करता था। तो ये है टॉपर स्टूडेंट। और कभी भी उसका मतलब उसका जो लोएस्ट स्कोर होता था तो ये भी अराउंड एटीज़ में होता था, हाईएस्ट स्कोर तो खैर छोड़ दो नाइन्टी नाइन्टी फाइव इस रेंज में। That's basically topper student in school, ठीक है। मेरे चैनल पे जो मैक्सिमम ऑडियंस है those are preparing for NEET, और ऑब्वियसली यार तुम एक नीट के लिए प्रिपेयर कर रहे होगे, तो तुम्हें अगर कभी कभी लगता है कि मैं एवरेज हूँ, क्या मैं नीट क्रैक कर पाऊँगा, स्कूल में तो मेरे कुछ खास रैंक नहीं आता था, तो ऐसे ही किसी ऑल इंडिया लेवल एग्जाम में कैसे मेरे अच्छे रैंक आ जाएंगे, कैसे मुझे कोई अच्छा मेडिकल कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है, वीडियो को पूरा देखना, कीप वॉचिंग। तो सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि एवरेज स्टूडेंट इस मतलब एवरेज स्टूडेंट को समझना, एवरेज स्टूडेंट क्या क्या करता है, क्या क्या नहीं करता है, क्या क्या करना चाहिए, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं तुमको बेसिकली यही समझाऊंगा, क्योंकि I also consider myself an average student, ठीक है। और एवरेज स्टूडेंट होना कोई गलती नहीं है, ठीक है। एवरेज स्टूडेंट अगर तुम्हें लगता है कि मैं एवरेज स्टूडेंट हूँ, हाँ तो हूँ, क्या है इसमें गलत थोड़ी ना है। तुमने क्लास वन से लेके टेन तक टॉप थोड़ी ना किया है, और करना भी नहीं चाहिए। हाँ, स्कूल लाइफ ये जो क्लास टेन तक का समय है एंजॉय करने के लिए है, इसमें इतना ज़्यादा पढ़ना वढ़ना नहीं होता।
समझ रहे हो? मतलब तुम समझो चीज़ों को अच्छे से समझो, मतलब पढ़ाई के टच में रहो। ऐसा नहीं कि मैं, मैंने बोला कि <laughs> पढ़ाई नहीं है इसका मतलब कि मैं नहीं चाहता कि बच्चे उस टाइम में पढ़े, ठीक है। मैं कॉलेज में आके ये समझ सकता हूँ कि क्लास टेन का जो बोर्ड मार्क्स होता है उसका कोई मायने नहीं रखता। तो बहुत लोग उस टाइम पे यार एक ओवर हाइप क्रिएट कर देता है कि क्लास टेन का मार्क्स अगर तुम्हारा अच्छा नहीं आएगा तो तुम लाइफ में कुछ भी नहीं कर पाओगे। ये सब तो यार यूजलेस है। अभी मुझे मेरे जैसे यहाँ पे बाकी जो और कॉलेज स्टूडेंट्स होंगे तो उनके भी यार इस रेस्पेक्ट में यही ओपिनियन होगा कि क्लास टेन तक तुमको ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है पढ़ाई को लेके। Just keep up to the flow, जैसा तुम्हारा फ्लो चल रहा है उसमें तैरते जाओ। यहाँ पे एक टॉपर बच्चा जिस टाइम में दिन रात पढ़ता है, दिन रात मेहनत करता है क्योंकि उसको फर्स्ट आना है, क्योंकि उसको टॉप करना है। दूसरे साइड पे एक एवरेज बच्चे को यार फर्स्ट फर्स्ट नहीं आना, उसको सब कुछ करना है लाइफ में, मतलब उसको थोड़ा खेलना भी है, दोस्तों के साथ टाइम भी स्पेंड करना है, मम्मी पापा के साथ घूमने भी जाना है और पढ़ाई में भी कुछ ना कुछ करना है, ठीक है। तो ये हो गया एक एवरेज स्टूडेंट। तो एक एवरेज स्टूडेंट के पास एक एडिशनल टाइम होता है कि कुछ अलग करने का। पढ़ाई तो कर रहे हो, पढ़ाई में भी तुम्हारा एक एवरेज मार्क्स आ जाएगा, ठीक है। इसके साथ साथ तुम क्या करते हो, तुम्हारे पास एक टाइम होता है, उस टाइम को यूटिलाइज करो, ठीक है। This is to all of the school students who are watching this कि ये जो टाइम है, जिस टाइम में तुम व्हाट्सएप पे टाइम बिताते हो, तुम यूट्यूब देख के अपना टाइम वेस्ट करते हो, <laughs> अभी भी तुम यूट्यूब देख रहे हो, ठीक है। तो इसके साथ साथ जो दोस्तों के साथ बाहर चला गया, पार्टी करने चले गए, घूमने चले गए, ठीक है। तो इस टाइम को यार तुम यूटिलाइज करो कुछ कंस्ट्रक्टिव चीज़ सीखने में। तुम कोई इंस्ट्रूमेंट सीख सकते हो एज अ हॉबी, तुम अच्छे लिखते हो, if you are a good writer you can open a blog, तुम अपना ब्लॉग लिख सकते हो। सजेशन कि तुम वर्डप्रेस में जाके एक फ्री अपना साइट बना लो, उसमें यार थोड़ा प्रैक्टिस कर लो राइटिंग का, थोड़े सिस्टम से कंपेटेबल बन जाओ, उसके बाद तुम अपना खुद का वेबसाइट लॉन्च कर सकते हो। उसको, उसके लिए एक अमाउंट ऑफ फी लगता है, तो तब उसको तुम पे करो और उसको मोनेटाइज कर लो। तो कुछ इस तरीके से तुम कर सकते हो अपने फ्री टाइम को यूटिलाइज कंस्ट्रक्टिवली। साथ साथ तुम फ्रीलांसिंग कर सकते हो, अगर तुमको ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखना है तो उसका कोर्स कर सकते हो। और मान के चलो यार डेली अगर तुम दो घंटे दोगे किसी चीज़ में तो तुम्हारा पढ़ाई भी हैम्पर नहीं होगा। काफ़ी लोगों को लगता है, काफ़ी पेरेंट्स को भी लगता है कि अगर हमारा बच्चा इस नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व में कुछ अलग करेगा तो उसका करियर बिगड़ जाएगा। नहीं भाई, करियर में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अगर तुम कुछ एक्स्ट्रा वैल्यूएबल चीज़ इस नाइन टू ट्वेल्व फेज़ में सीख लेते हो, ये तुम्हारे खुद के बेनिफिट में काम आएगा। बाद में चल के तुम जब इस कॉलेज में जाओगे ना, तुम जो स्किल्स इस टाइम में सीखे इसको तुम काम में ला पाओगे और इससे तुम एक एडिशनल रेवेन्यू जनरेट कर पाओगे, अपने ऊपर थोड़ा सा सेल्फ इंडिपेंडेंसी ला पाओगे, ठीक है। जब ये सॉर्ट ऑफ सेल्फ इंडिपेंडेंसी तुम्हारे अंदर आ जाएगा ना, एक डिफरेंट लेवल का कॉन्फिडेंस तुम्हारे अंदर काम करेगा। और ये कॉन्फिडेंस कुछ ऐसा है कि तुम्हें लगने लगेगा कि यार सब कुछ मैं कर सकता हूँ, अगर मैं सही डायरेक्शन में एफर्ट लगाऊँ तो सब कुछ अचीवेबल है। ये कॉन्फिडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है और मैं चाहता हूँ कि ये कॉन्फिडेंस तुम में भी आए। कि पढ़ाई तो तुम कर ही रहे हो, हाँ पढ़ाई तो कांस्टेंट रहेगा हर दिन हर समय, उसके साथ साथ कुछ अलग क्या तुम स्किल डेवलप कर पाओ। तुम्हें कोडिंग सीखना है तो कोडिंग भी सीखो, कोडिंग के भी बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं, सिर्फ दो घंटे डेली इन्वेस्ट करके तुम सीख सकते हो, ठीक है। बहुत सारे कोर्सेज होते हैं और उतना ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है।
So you can try out, invest on yourself, अपने ऊपर काम करो जिसको तुम्हारा फ्यूचर में काम आएगा। अब यहाँ पे तुम कह सकते हो कि भैया मैं तो डॉक्टर बनने वाला हूँ, मुझे तो NEET देना है, पर मैं कोडिंग क्यों सीखूँ। एक्स्ट्रा स्किल तुम्हारे लाइफ पे किसी ना किसी फेज पे काम आ ही जाएगा, तुम जिसी भी फील्ड में जाओ। दैट्स, uh, क्या है ना कि it's actually a cherry on the cake. Cake है, केक के ऊपर तुमने क्रीम लगा दिया, टॉपिंग्स भी डाल दिया। अब कभी-कभी केक को बेहतर बनाने के लिए चेरी डालना पड़ता है, तो केक का जो पूरा एसेंस चेंज हो जाता है। तो ये जो स्किल्स जो तुम सीखोगे, those will be a cherry on the cake. और एक चीज़ यहाँ पे जो टॉपर्स होते हैं ना, उनको कभी फेलियर एक्सपीरियंस नहीं करना पड़ता। फॉर एग्जांपल मैं तुमको एक, अ, एग्जांपल देता हूँ मेरे एक दोस्त का, तो टॉपर स्टूडेंट था, उसके तो क्लास में, अ, टॉप 10 में ऑलवेज उसका रैंक आता था, और क्लास 12 के बोर्ड में भी काफ़ी अच्छा उसका रैंक आया, उसके स्कूल में फर्स्ट आया था, ठीक है। उसके बाद उसने NEET दिया, बट उसके NEET में सिलेक्शन नहीं हुआ। बट मुझे पता था कि मुझसे ज़्यादा उसका इच्छा था कि वो डॉक्टर बने। जब भी मैं उसको पूछता था कि क्या बनना है तुमको, कहता था मुझे डॉक्टर बनना है। और हम, हम दोनों एक साथ NEET का प्रिपरेशन लेते थे, बट मेरा उतना ज़्यादा नहीं था कि मुझे डॉक्टर बनना है, डॉक्टर के अलावा मेरे पास और भी ज़्यादा ऑप्शंस थे, ठीक है। तो मैंने ड्रॉप क्यों लिया? अरे मैंने ड्रॉप इसलिए लिया था क्योंकि, अ, मम्मी पापा ने और थोड़े जो मेरे सीनियर टीचर्स थे उन्होंने बताया था, अ, तुम्हारे पहले अटेम्प्ट में तुमने कुछ भी प्रिपरेशन नहीं किया है, तो फिर भी 418 आ गए, तो एक बार यार प्रॉपर कोचिंग लेके देखो, अगर नहीं होता है तो उसके बाद तुम्हें जो करना है तुम कर सकते हो। तो ये मेरे साथ था। बट उसने क्या किया, उसने मतलब उस, उसका NEET में नहीं हुआ सिलेक्शन, उसके बाद उसने जनरल लाइन में बीएससी करना सही समझा। सो दैट्स द डिफरेंस, ठीक है। जब टॉपर स्टूडेंट मेंटेलिटी डेवलप कर लेते हो, हाँ, तो तब तुम्हारा रिस्क लेने का टेंडेंसी बहुत हद तक डिक्रीज हो जाता है। और दूसरी तरफ हम यानी Average Student, एवरेज बच्चे क्या करते हैं, उनको पता है कि फेलियर का डेप्थ कितना होता है, क्योंकि पता है कि फेलियर कैसा होता है, फेलियर कैसा दिखता है, फेलियर कब तक होता है, तो रिस्क भी लेते हैं और उसको कन्वर्ट भी करके दिखाते हैं। तो इसी तरीके से मैं सजेस्ट करता हूँ कि तुम इस एवरेज चीज़ को ना, एवरेज स्टूडेंट जो तुम सोचते हो ना, इसको ऐसा मत सोचो। He is not average student, he is a fighter student. तुम एक फाइटर हो, ठीक है। एक सिचुएशन तुम में फेल कर गए, फॉर एग्जाम्पल पहली बार तुम्हारा NEET पे नहीं हुआ, तुम फाइट बैक करोगे और सेकंड बार में तुम अपना सिलेक्शन लाओगे। So you are basically a fighter student. So ये एक मेरा सॉर्ट ऑफ Motivation वीडियो था कि मैं तुम लोगों को मोटिवेट कर पाऊँ in the race of NEET exam. तो इस फाइटिंग एटीट्यूड के साथ वीडियो को आज हम ख़त्म करेंगे। आई होप तुम समझ पाए होगे मैं जो कन्वे करना चाहता था। तो यार बस आज के लिए यही तक, मिलता है बहुत जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।